अब रुकरते हैं शिम्ला की उर KCC बैंक के सवा लाख लोन खातों का विशेश ओडिट कराएगी अपसरकार प्रदेश के आधा दर्जन जिलो के लाखो पुभोकताओं को बैंकिंग सेवा मुहिया कराने वाला कांगला के इंद्रिय सहकारी KCC बैंक फीशर संकट में आगया है बैंक में पहली बार 45 करोड रुपे के घाटे में आने के बाद जराम सरकार ने राच्ट्रिक कृशी और ग्रामीर विकास बैंक यानि नाबाड के सिफारिश पर बैंक के विशेश ओडिट के आदेश चारी कर दिया है इसके लिए पंजियन सहकारी सभाओ यानि RCS को निर्देश जारी हो चुके है इस विशेश ओडिट में बैंक के करीब सवा लाग से ज्यादा लोन अकाउंट का ओडिट होगा और इनमें होने वाली गडबडी के रिपोर्ट सरकार को सौपी चाहेगी आपको बता दें कि RCS के निर्देश पर CA firm डोगर और कंपनी द्वारा वितवर्श 2018-19 के सालाना ओडिट के बाद ये बात सामने आई थी कि बैंक 45 करोड रुपए के घाटे में आ गया है जबकि बैंक प्रबंधन ने ओडिट में पहले दावा किया था कि बैंक 65 करोड रुपए के मुनाफे में है